अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। तो जनाब आज हम आपको लेके चलते हैं jumyrat bazar, क्योंकि आज जुमेरात है तो आज हम चलते हैं jumyrat bazar। Ramzan में वैसे भी बाज़ार में नहीं जाया जाता, इसलिए मैं बाइक पे जा रही हूँ और बस थोड़ी सी देर में हम घर आ जाएंगे। तो चलते हैं इंशाल्लाह, आपको दिखाते हैं कि पाकिस्तान में कैसे कैसे बाज़ार हैं और किस किस तरह की चीज़ें मिलती हैं हर जगह से। चलें जी, सबसे पहले आते ही मैंने ज्वेलरी की दुकान पे जाना होता है। ये देखते हैं यहाँ पे, देखिए कितना खूबसूरत लॉकेट है, लेकिन मैंने लिया नहीं क्योंकि गर्मियों में मैं ज्वेलरी नहीं पहनती इतनी ज़्यादा। और अब आगे चलते हैं, हम एक लेस वाला कोई स्टॉल ढूंढते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी जो है लेस के स्टॉल लगे हुए हैं। देखते हैं कि हमें कहाँ से अच्छी चीज़ मिलती है। ये देखें, ये दुपट्टे लगा के बैठा हुआ है, इसके पास थ्री हंड्रेड रुपीज़ में अच्छा दुपट्टा मिल रहा है। ये देखें लेस का एक स्टॉल आ गया है, हम इधर रुकते हैं, लेस देखते हैं। ब्लैक कलर की लेस मैंने ख़रीद ली है यहाँ से, बीस रुपये गज थी तो मैंने पूरा नौ गज लिया है। ये देखें हर तरह की लेस है, क्योंकि मुझे पता नहीं था कि मैंने किस तरह की डिज़ाइनिंग करनी है, वो तो बाद में पता चलता है कि हमने कहाँ कहाँ उसको यूज़ करके अपने ड्रेस को हम लोगों ने बनाना है। ये देखें आगे आते हैं, ये भी लेस है, ये आप घेरे में लगा सकते हैं, लेकिन मैंने थोड़ा सा चेंज बनाया है। ये देखें नेट के दुपट्टे के साथ कमीज़ दुपट्टा है और ये शर्ट जो है वो सेवन हंड्रेड की है और साथ जो आपको ग्रेप्स कलर का सूट नज़र आ रहा है वो फिफ्टीन हंड्रेड का है। और इनके पास नेट भी बहुत खूबसूरत थी, नेट के बहुत सारे आइडियाज़ हैं आ, सूट के लिए। इसका आप कलियों वाली फ्रॉक बना सकते हैं, फुल फ्लेयर वाली, साथ लोन का नीचे सूट लगा सकते हैं या कॉटन का लगा सकते हैं, तो इसमें आपको गर्मी भी नहीं लगेगी और थोड़ा सा स्टाइलिश सूट भी बन जाएगा। या आप गाउन इसका सी सकते हैं, नीचे लोन का सूट सी सकते हैं। जैसे ही मैंने रेड कलर की नेट देखी तो मेरा दिल किया कि इसमें ब्लैक कलर होना चाहिए। मैंने इसको कहा कि मुझे ब्लैक कलर दिखाएं, तो उसने मुझे काफ़ी सारे कलर दिखाए जो कि बहुत खूबसूरत थे। तो चले आगे चलते हैं। अभी हमने नेट नहीं लेनी थी, हमने सिर्फ लेस लेनी थी जो हमने ले ली है। ये देखें चूड़ियों का स्टॉल है, कितना खूबसूरत, कितनी अच्छी चूड़ियां हैं इनके पास। मुझे गर्मियों में कच्ची चूड़ियां पहनने का शौक है, मैं कच्ची चूड़ियां पहनती हूँ डिफरेंट कलर की, तो वो बहुत खूबसूरत लगती हैं, आपके हर लोन के ड्रेस के साथ जाती हैं। ये देखें लेस कितनी डिफरेंट है, इसके अंदर ये छल्ला लगा हुआ है और बहुत खूबसूरत लग रही है। मैं इस आपसे पूछ रही थी कि इसका क्या रेट है, तो इसने सुना ही नहीं क्योंकि वो बहुत मसरूफ़ है। खैर कोई बात नहीं, हम आगे चलते हैं। आगे भी बहुत सारे ये जो है दुकानें हैं, क्योंकि ब्लैक कलर की तो लेस मैंने ले ली है फर्स्ट पे ही, लेकिन अब आगे ये देखिए चूड़ियाँ कितनी खूबसूरत हैं।
और ये लोन के कट पीस हैं जिनको आप लेके डिफरेंट कलर का कोई अच्छा सा स्टाइल का सूट बना सकते हैं। ये देखें, सामने ऑर्गेन्जा का सूट लगा हुआ है, लेसेस के साथ उन्होंने इसको डिज़ाइन किया हुआ है। आगे चलते हैं, आजकल लोन जो है वो बहुत आ रही है बाज़ार में, मार्केट में अवेलेबल है। और अब हम आगे चलते हैं, एक और लेस की दुकान आपको दिखाती हूँ। ये देखें, मेहंदी भी अवेलेबल है आजकल बाज़ार में, क्योंकि आपको पता है ईद आने वाली है और बाज़ार में रश भी है। कुछ लोग शॉपिंग पहले ही कर लेते हैं, कुछ लोगों को चांद रात को बाज़ार जाने का बहुत शौक़ होता है, लेकिन मैं आज तक कभी चांद रात को बाज़ार नहीं गई हूँ, क्योंकि एक दफ़ा की बात है कि हम चले गए थे तो हमें बहुत मसला हुआ था, बहुत रश था चांद रात को। तो उसके बाद मैं कभी भी चांद रात को बाज़ार नहीं जाती हूँ। मेरी कोशिश होती है मैं पहले पहले ही जो है बीस रोज़े तक जो है वो सारी अपनी तैयारी कंप्लीट कर लूँ। ये देखें लेसिस की दुकानें, ये देखें कितने ज़्यादा स्टॉल लगे हुए हैं। ये दुपट्टा है, इससे मैंने पूछा है दुपट्टे का तो मुझे बता रहा है कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ का दुपट्टा है। चले आगे चलते हैं, यहाँ हर तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं। ये देखें, ये प्लास्टिक की चीज़ें हैं जो हमारे किचन में काम आती हैं। ये भी हंड्रेड रुपीज़ की है, एक मतलब कि हंड्रेड रुपीज़ की है, तो अच्छी क्वालिटी है। ये भी ग्लास भी हैं और आपको पता है कि घर में छोटी छोटी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती रहती है, आप जितनी भी ले लें कम है, आपको कुछ ना कुछ याद आ जाता है। ये ग्रीन कलर का जो सूट पीछे हमने देखा कितना खूबसूरत था डाई एंड डाई में। और ये देखें लंडे की जूतियाँ और बैग्स ही नहीं होते, आपको पता है मेकअप भी होता है और इसमें काफ़ी चीज़ें अच्छी भी होती हैं। मैंने बहुत दफ़ा ख़रीदी हुई हैं। ये देखें खुस्सों की वैरायटी भी बहुत ज़बरदस्त है, हर तरह के खुस्से हैं यहाँ पे, हम ले सकते हैं। मेरा ख्याल थ्री फिफ्टी की सेल है ये और स्टॉलर हैं ये लगे हुए। और यहाँ पे आगे चलते हैं, एक और लेस की दुकान है, तो ये देखें कितनी खूबसूरत है। मुझे आ, कोई अगर लेस बहुत ज़्यादा पसंद आ जाए तो मैं ले के रख लेती हूँ, ये नहीं सोचती कि उसको कब कहाँ लगाना है। कभी भी वो आप उसके मुताबिक कोई भी सूट ख़रीद के उसको लगा सकते हैं। तो आ, ये होता है कि आपको पता होता है कि ये देखें, ये देखें भालू को छेड़ा छाड़ी चल रही है। ये मेरा बेटा है मेरे साथ जो कि भालू को छेड़ रहा है। इतना बड़ा हो गया है लेकिन अभी भी उसके अंदर बच्चों वाली हरकतें हैं। खैर ये चलते हैं, देखें यहाँ पे मुझे एक क्लच पसंद आ गया है, लेकिन क्लच जो है वो मुझे थोड़ी क्वालिटी अच्छी नहीं लग रही। जैसे ही मैंने इंटरेस्ट शो किया कि मुझे ये अच्छा लग रहा है तो साथ ही उसने 250 बता दिया। पहले वो 200 रुपीज़ क्या बता रहा था लोगों को, जैसे ही उसने देखा कि ये आई हैं तो उसने 250 बता दिया। खैर कोई बात नहीं, मैंने लेना नहीं था, जस्ट मैंने पूछा ही था क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी क्लच अवेलेबल है, काफ़ी सारे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं चेंज करके लेती रहती हूँ, लेकिन यह है कि जब भी मेरा दिल करता है मैं ले लेती हूँ, ले के रख लेती हूँ, कभी भी काम आ जाता है। अब मेरी सबसे फेवरेट प्लेस है, ये देखें मैं यहाँ जाने लगी हूँ। वाओ, आपको पता है मुझे लंडे की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं।
ख़ास तौर पे जूतियाँ और बैग्स जो होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन अफसोस मेरे साइज़ की नहीं होती हैं। ये जो है साइज़ काफ़ी बड़े होते हैं और ये जो आप ब्लू वाली जूती देख रहे हैं, ये देखें इसकी हिल कितनी ऊंची है। ये मुझे बिल्कुल इतनी ऊंची हिल तो नहीं पसंद है, नॉर्मल हिल मुझे अच्छी लगती है, ख़ासतौर पे ब्लॉक हिल्स जो होती हैं उसके कोट शूज़ आगे से ओपन हो। ये देखें अब मैंने लेस ख़रीद ली है और यहाँ पे टेन रुपीज़ की है, टेन रुपीज़ यार्ड है लेस, लेकिन थोड़ा सा क्वालिटी में फ़र्क है। खैर कोई बात नहीं, आइंदा आएंगे तो पहले हम पूरा बाज़ार देखेंगे, थोड़ा सा एक दो दुकानों पे जाएंगे फिर फिर चीज़ लेंगे। आप मैंने पहले ही ले ली, अब हमारी थोड़ी सी शॉपिंग थी वो हमने कर ली है और अफ्तारी में थोड़ा सा टाइम बाकी है, इसलिए ये बाज़ार बंद हो रहा है क्योंकि ये सुबह खुलता है और मगरिब टाइम तक लगा रहता है, मगरिब के बाद ये बंद कर देते हैं जैसे ही अंधेरा होता है। तो ये देखें जगह जगह स्टॉल लगे हुए हैं चीज़ों के। यहाँ पे लंडे के पर्दे वगैरह भी मिलते हैं, बड़ी बड़ी चा, चादरें मिलती हैं, आप उनके सोफ़ों के कवर सी सकते हैं, वॉशिंग मशीन के कवर सी सकते हैं। इंशाल्लाह मैं बहुत जल्द आपको सोफ़ों के कवर भी सीने सिखाऊंगी क्योंकि मैंने सोफ़ों के कवर सीने हैं और मैंने सोचा मैं आपको भी बताऊंगी कि किस तरीके से सिलते हैं, किस तरीके से आप सी सकते हैं।
इंशाल्लाह मैं जल्दी ही आपको बताऊंगी। तो चलते हैं घर की तरफ। ओके, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आ, आपकी दुआओं की बहुत ज़रूरत है, आपकी सपोर्ट की। तो ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़। कल फिर मिलते हैं किसी नई बात के साथ, किसी नई चीज़ के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।